तो दोस्तों, आप सभी को तो पता ही होगा कि नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा भारत आए थे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट तीन दिन की विजिट पर। ये विजिट के दौरान कई सारे नए प्रोजेक्ट और बहुत ही इम्पोर्टेंट एग्रीमेंट साइन किया है दोनों देशों ने। लेकिन वो जानने से पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों, नेपाल के पीएम की विजिट के क्या आउटकम्स निकले हैं वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो दोनों देशों के प्रधानमंत्री ने जयनगर से कुर्था तक दोनों देशों के बीच पहले पैसेंजर ट्रेन सर्विस की शुरुआत की, जिससे दोनों देशों के बीच कनेक्टिविटी और स्मूथ हो जाएगी। ये project Jaynagar Bijalpura Bardibas rail project के अंडर हुआ है, जिसके लिए भारत सरकार ने 548 करोड़ रुपीस लगाए हैं। दूसरा, नेपाल में अब इंडिया रुपए कार्ड लॉन्च हो चुका है। नेपाल चौथा ऐसा देश है जिसने इंडिया के रुपए कार्ड को एंट्री दी अपने देश में। इससे पहले भूटान, सिंगापुर और यूनाइटेड अरब इमिरेट्स लॉन्च कर चुके हैं रुपए कार्ड अपने देश में। इस चीज से इंडियन लोगों के लिए नेपाल ट्रैवल करके स्पेंड करना और आसान हो जाएगा। तीसरा, नेपाल ऑयल कॉरपोरेशन और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, जिसके तहत नेपाल इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 105वां मेंबर बन गया है। इसे नेपाल के डेवलपमेंट में काफी भारी उछाल देखने मिल सकता है। चौथा, इंडिया का सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट नेपाल में सोलू कॉरिडोर है, जिसके तहत नेपाल के रिमोट एरियाज तक बिजली पहुंचाएंगे और कई सारे हाइड्रो प्रोजेक्ट भी हैं इंडिया के। तो दोस्तों, नेपाल और भारत की दोस्ती का नया दौर शुरू हो चुका है और ये दोस्तों दोनों देशों को काफी फायदा कराने वाली है। आप क्या सोचते हैं इस दोस्ती के बारे में, ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली बार। धन्यवाद।